हेलो, मैं हूं अभिजीत, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। तो आज का जो टॉपिक है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, how to sing in a pitch. तो ये पिच होता क्या है, सबसे पहले तो इस वीडियो को हम लोग तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा what is pitch, pitch होता क्या है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ना पता नहीं चलता है कि आ, ये पिच है क्या एग्जैक्टली। अगर मैं सामने वाले को बोलता हूँ कि आपका जो गाना है वो पिच में नहीं है, तो वो एग्जैक्टली समझ नहीं पाता है, क्योंकि ये एक बेसिकली म्यूजिकल टर्म्स है। तो इसीलिए मैं यहाँ पर आपको एग्जाम्पल के साथ मैं बताऊंगा, आपको मैं सुनाऊंगा भी कि ऑफ पिच क्या होता है और पिच में गाना क्या होता है। तो एक एग्जाम्पल के साथ मैं आपको बताऊंगा सारी चीज़ें। दूसरा जो है, इसका रीज़न क्या है, क्यों आप ऑफ पिच क्यों गा रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है। देखा जाए तो आपने प्रैक्टिस भी किया है और बहुत प्रैक्टिस कर रहे हैं, आपने अलंकार का प्रैक्टिस कर लिया, आपने रागों का प्रैक्टिस कर लिया, लेकिन जैसे ही आप आ, कोई भी कैरियोके ट्रैक के साथ गाने के लिए जा रहे हैं या तो आ, आप कोई लाइव ऑर्केस्ट्रा के साथ गाने के लिए जा रहे हैं, तो वहां पर आप सुर को पकड़ नहीं पा रहे। आपने प्रैक्टिस किया है, मतलब ऐसा भी नहीं है कि आपको सुर के बारे में पता नहीं है, आपने देखा जाए तो प्रैक्टिस भी किया है। और बहुत बार तो ऐसा भी होता है कि जो लोग नहीं सीखे हैं तो उनका तो मैं समझ सकता हूँ, लेकिन ऐसा भी होता है कई बार प्रैक्टिस किया है लेकिन फिर भी जब भी कोई ट्रैक के साथ गा रहे हैं या तो लाइव ऑर्केस्ट्रा के साथ गा रहे हैं, तो वहाँ पर बेसिकली सुर को पकड़ नहीं पा रहे। तो ये जो रीज़न है ये होता क्यों है, इसको देखेंगे। और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप ऑफ पिच में गा रहे हैं तो किस तरीके से क्या एग्जैक्टली प्रैक्टिस करेंगे ताकि आपका जो गाना है वो पिच में हो। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को तीन पार्ट में डिवाइड किया है मैंने, तो पूरे वीडियो को देखिएगा, इसमें स्किप मत कीजिएगा, इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके लिए। और अगर आपको अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को भी शेयर और लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि इस तरीके से वीडियो मैं आ, बहुत मेहनत से बनाता हूँ आपके लिए, तो एक लाइक तो बनता है, तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको मेरा जो लाइव सिंगिंग वर्कशॉप है इसमें अगर आपको पार्टिसिपेट करना है तो इसके लिए भी मैंने इस वीडियो के नीचे लिंक दिया है, तो वहाँ पर क्लिक करके आप अपने आप को रजिस्टर्ड कर सकते हैं इस वर्कशॉप के लिए। तो चलिए हम लोग अभी स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले जैसे कि मैंने बताया कि पिच होता है क्या है, what is pitch. तो जैसे कि हम लोग को बताया था कि इसको मैं आपको एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा, तो आप खुद ही अगर आप सुनेंगे इस चीज़ को तो आप खुद ही समझ जाएंगे, मुझे ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए सबसे पहले सुनते हैं, तो सुनेंगे तो आपको पता चलेगा।
ओ साथी रे, तेरे बिना क्या जीना, तेरे बिना भी क्या जीना। ओ साथी रे, तेरे बिना भी क्या जीना।
बाय the way ये पिच में भी नहीं है और रिदम में भी नहीं है, ताल में भी नहीं है।
फूलों में कलियों में, सपनों की गलियों में,
आप सुनिए।
ओ साथी रे, तेरे बिना भी क्या जीना, तेरे बिना भी क्या जीना। ओ साथी रे, तेरे बिना भी क्या जीना, तेरे बिना भी क्या जीना। फूलों में कलियों में।
तो मुझे उम्मीद है कि आपको पता चल गया पिच क्या होता है। अब ये थोड़ा सा पिच में तो नहीं था और थोड़ा सा आ, ताल में भी नहीं था बेसिकली। तो ताल के बारे में हम लोग इस वीडियो में डिस्कस नहीं करेंगे, हम लोग पिच के बारे में ही डिस्कस करेंगे कि पिच एक्चुअली होता है क्या है, किसको मैं पिच किसको बोल रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए, जो भी हम लोग गाना गा रहे हैं, चाहे कोई भी लैंग्वेज का हो सकता है वो गाना, या तो कोई भी जॉनर का हो सकता है आप, और कोई भी लैंग्वेज का हो सकता है, तो कुछ भी हो सकता है। तो वहाँ पे हम लोग सारे नोट्स को यूज़ कर रहे हैं। और नोट्स कितने होते हैं? बारह नोट्स होते हैं, जैसे कि आपको पहले भी मैंने बताया कि ये जो सारे बारह नोट्स हैं ना, ये हर गाने में लग रहा है, ठीक है। तो ये जो सारे नोट्स हैं, ये जब तक आपका परफेक्ट नहीं होगा तब तक आप सुर को सही नहीं कर पाएंगे, ठीक है। चाहे आप कोई भी गाना गा लीजिए, उससे कुछ भी मतलब नहीं है, लेकिन जब तक आपका सुर का जो सेंस है ये जब तक पक्का ना हो, सुर का सेंस यानी मैं थोड़ा सा आपको बताना भी चाहूँगा कि सुर का सेंस यानी मैं किसकी बात कर रहा हूँ बेसिकली यहाँ पे। जैसे मान लीजिए अगर मैं एक नोट बज रहा है, सारे गामा मैं नहीं बोल रहा हूँ, एक साउंड है बेसिकली, इसको आप एक साउंड समझिए, ठीक है। मैं ना तो सा बोल रहा हूँ ना तो रे बोल रहा हूँ, कोई भी नोट्स की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, एक साउंड आपको सुनाई दे रहा है, एक साउंड है ये। अब आपको करना क्या है, इसके साथ अपनी आवाज को मैच करना है, ठीक है। तो ये अगर आप सही तरीके से मैच कर पा रहे हैं, यानी ये कैसे जा रहा है साउंड, अगर मैं इसको हमिंग से गाऊं इसको, यहाँ पर है ये साउंड, यहाँ पर है, ठीक है। सपोज अगर मैं इसको थोड़ा सा शार्प लगाऊं तो बहुत शार्प है ये, तो आपके कान में लग रहा है, अभी कान में लग रहा है। इसको अगर मैं थोड़ा सा फ्लैट कर दूं तो तो भी कान में लगेगा। ये तभी अच्छा लगेगा जब इस साउंड के साथ मैं अपने आवाज़ को मैच करूंगा, तभी ये अच्छा लगेगा। तो जैसे कि ये बज रहा है, तो आपको अंदर से फील होगा, ये आपको यहाँ पर एक अंदर से फील होगा कि अब ये मैच कर गया, ठीक है। तो इसी को कहा जा रहा है पिच। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया कि पिच क्या होता है बेसिकली और किसको पिच किसको बोल रहे हैं। यानी सुर का जो एग्जैक्ट जो पॉइंट है, एग्जैक्ट जो फ्रीक्वेंसी है, जब आप उसको टच करते हैं तो वो है पिच, और उससे ज़्यादा ऊपर हो गया तो नीचे हो गया, तो बेसिकली वो हो गया आपका ऑफ पिच। तो ये है पिच, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे कि ऐसा होता क्यों है, किस लिए हो रहा है। मैंने पहले ही बताया कि ऐसा भी नहीं है कि आपने प्रैक्टिस नहीं किया है बिल्कुल और डायरेक्टली गाने पे चले गए, क्योंकि कई लोग ऐसे भी होते हैं कि डायरेक्टली गाने पे जा रहे हैं और पता नहीं चल रहा है। तो तभी तो मैं समझ सकता हूँ कि चलो ठीक है, इन्होंने प्रैक्टिस नहीं किया है तो इनको इसके बारे में नहीं पता है पिच क्या होता है, तो वो वहाँ पे समझ सकते हैं चलो प्रॉब्लम हो सकता है। लेकिन जिन्होंने प्रैक्टिस किया है, अलंकार का प्रैक्टिस कर लिया आपने, रागों का प्रैक्टिस कर लिया आपने, फिर भी आपका जैसे आप गाने के लिए जा रहे हैं, कोई भी कैरियोके ट्रैक के साथ गा रहे हैं या तो जब लाइव में गा रहे हैं, तो वहाँ पर आपका जो गाना है, ठीक है, वो आपका ट्रैक के साथ नहीं जा रहा है या तो उसके जो पिच है वो मैच नहीं कर रहा है। तो ये क्यों हो रहा है, इसको भी समझते हैं। तो देखिए, अब इसमें जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो है आपको गाना सुनना है। बहुत इंपॉर्टेंट है सुनना, गाना सुनना बहुत इंपॉर्टेंट है। जब तक आपके कान जो है ये जब तक तैयार नहीं होगा, क्योंकि अब देखिए होता क्या है ना, हम लोग साउंड जो है प्रोड्यूस कहाँ से कर रहे हैं, यहाँ से कर रहे हैं। ये जो वोकल कॉर्ड है यहाँ पे, जो वोकल बॉक्स है यहाँ पे, यहाँ से बेसिकली बेसिकली एक इंस्ट्रूमेंट है ये। ये जो वोकल कॉर्ड है एक इंस्ट्रूमेंट है, ये साउंड को प्रोड्यूस करता है, लेकिन इसका ऑर्डर कहाँ से आता है? यहां से आता है ऑर्डर। तो यहां से अगर सही ऑर्डर आएगा तो ही ये सही तरीके से साउंड को प्रोड्यूस कर पाएगा, है कि नहीं? तो इसीलिए सुनना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए इसका जो नाम है ना, हम लोग बेसिकली सुनना क्यों इंपॉर्टेंट है, मैं आपको थोड़ा सा और डीपली बताता हूँ। हम लोग क्या बोलते हैं, रियाज करो। रियाज करने से आपका आवाज़ अच्छा होगा, आपके जो मसल्स मेमोरी है वो डेवलप करेगा।
तो रियाज का मतलब क्या होता है? रियाज यानी रिपीटेशन। रिपीटेशन। बहुत सारे लोगों को इस इस चीज़ का समझ ही नहीं है। मतलब उनको लगता है चलो एक गाना सुन लिया एक बार और कैसे भी करके सुन लिया। मतलब सुनना एक होता है कि आप सीरियसली सुन रहे हो कोई भी गाने को, ठीक है, और एक होता है कि आप कोई भी ऐसा वैसा कुछ काम कर रहे हो और काम करते करते कुछ अपना गाना भी सुन रहे हो, तो वो सुनना सुनना नहीं है। आप जब कोई भी गाना एक्चुअल में प्रैक्टिस करने के लिए सुनोगे तो वो सुनना अलग होता है। आपको हर चीज़ को बारीकी से सुनना होता है, ठीक है। तो पहले तो सुनना है, बार बार सुनेंगे, इसका कोई लिमिट नहीं है। जब तक आपका ये अब तक बैठ ना जाए सारी चीज़ें, तब तक आपको सुनना है। मतलब इसका आप बोलेंगे, अगर पूछेंगे कि कितने बार सुनेंगे उस गाने को या तो कितने बार रियाज करेंगे, तो कितनी बार का कोई लिमिट नहीं है। ये जब तक आपका क्लियर ना हो तब तक आपको सुनना है। तो ये डिपेंड करेगा, हर एक इंसान का अलग अलग होगा। तो मैं कोई नंबर यहाँ पे नहीं बताऊंगा कि आप दस बार सुन लीजिए या तो बीस बार सुन लीजिए, आप सौ बार सुन लीजिए, कोई लिमिट नहीं है। जब तक आपका ना हो तब तक आपको उस गाने को सुनना है, या तो आप कोई भी अगर सुर की प्रैक्टिस कर रहे हैं तब तक आपको उसको प्रैक्टिस करना है। ये आपको समझना है, ठीक है। आपको समझना है कि आप कितने बार सुनेंगे उस गाने को। ये बहुत इंपॉर्टेंट है सुनना। अगर सुनेंगे अच्छे से तो ही वो सही तरीके से यहाँ से निकलेगा वो गाना, नहीं तो वो नहीं निकलेगा वो। तो सुनना बहुत इंपॉर्टेंट है, और सुनना सही तरीके से मैंने बताया भी कि किस तरीके से सुनेंगे, ध्यान से सुनना है उसको। और जब आप सुर को लगाएंगे, सुर लगाना भी, वहां पर भी आपको ध्यान चाहिए, ठीक है। अब देखिए, जैसे कि मैं बता रहा हूँ यहाँ पे ध्यान से लगाना है सुर को, तो ध्यान में देखिए, ध्यान यानी मेडिटेशन बेसिकली यहाँ पे है ना। तो पूरा कंसंट्रेशन बेसिकली आपको वहां पर देना पड़ेगा उस सुर के ऊपर। बहुत बार ऐसा भी होता है कि आप गाना तो गा रहे हैं लेकिन या तो सुर तो लगा रहे हैं, आ, लेकिन आपका जो माइंड है और कहीं पे काम कर रहा है। तो उस तरीके से प्रैक्टिस करेंगे तो रिजल्ट आने में आपको बहुत देर लगेगा, बहुत देर लगेगा। आपका पूरा फोकस सुर की तरफ होना चाहिए। तो मेरे ख्याल से ये भी पॉइंट जो है मैंने आपको बताया है, ये भी आपका क्लियर हो गया कि क्यों नहीं लग रहा है सुर, क्यों नहीं लग रहा है, क्योंकि आपका फोकस नहीं है वहां पे। और कितना प्रैक्टिस करेंगे इसके लिए, इसका कोई भी लिमिट नहीं है। जब तक आपका वो सही ना हो जाए तब तक आपको करना है बस। अगर आप सीरियस है, एक्चुअली यहाँ पर भी एक प्रॉब्लम होता है, बहुत सारे लोग क्या होता है कि आ, उतना पेशेंस नहीं रख पाते।
पेशेंस रहता नहीं है, मतलब उनको लगता है कितने बार करेंगे प्रैक्टिस, एक ही चीज़ को बार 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 प्रैक्टिस करते करते बोर हो जाते हैं, थक जाते हैं, फिर छोड़ देते हैं। तो वो नहीं करना है। अगर आप सीरियस हैं तो आपको वो बार बार रिपीट करना पड़ेगा। अब इसका नाम ही है रियाज, रियाज यानी रिपीटेशन, जैसे मैंने पहले ही बताया। तो बार बार उसको करेंगे तभी वो दिमाग में बैठेगा, रजिस्टर्ड हो जाएगा बेसिकली, ठीक है। तो बार बार सुनना है सेम चीज़ को, बार बार प्रैक्टिस भी करना है सेम चीज़ को, तभी वो बेसिकली आपके माइंड में रजिस्टर्ड होगा। अब क्वेश्चन आता है कि प्रैक्टिस क्या करें इसके लिए, क्या एग्जैक्टली प्रैक्टिस करेंगे ताकि ये जो सुर है आपके माइंड में, दिमाग में बैठ जाए, ठीक है। तो मैं ऐसा मान के चलता हूँ कि आपको बिल्कुल नहीं पता है, कुछ भी नहीं पता है म्यूजिक के बारे में, सुर के बारे में कुछ भी नहीं पता है, आप बिल्कुल बेसुरा। मैं ऐसे ऐसे मान के ये मैं आपको जो एक्सरसाइज है क्या करेंगे मैं आपको वो बताऊंगा, ठीक है। तो आ, सबसे पहले आपको कोई भी एक साउंड प्रोड्यूस करना है, कोई भी एक साउंड। कैसे, मैं आपको थोड़ा सा दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए, और वो वो जो आप सुर लगाएंगे बेसिकली वो एक कर्व जैसा बनेगा, ठीक है। अब क्या करना है आगे मैं बताऊंगा किस तरीके से करेंगे, कैसे करेंगे। एक सायरन जैसा बेसिकली। कहां से स्टार्ट किया, तो नीचे से स्टार्ट किया, धीरे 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 ऊपर जा रहा है ये, ठीक है। अब करना क्या है आपको, आप कोई भी एक की को प्रेस कीजिए, ठीक है। इंस्ट्रूमेंट होना बहुत ज़रूरी है, इंस्ट्रूमेंट नहीं है तो आप इस प्रैक्टिस को नहीं कर पाएंगे, तो इंस्ट्रूमेंट के साथ ही इस प्रैक्टिस को करना है, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए मैंने एक की को प्रेस किया, कोई भी की, रैंडम की, मैं कोई आ, सारे गामा की बात नहीं कर रहा हूँ, एक साउंड है, मान लीजिए आप साउंड है, ठीक है। अब ये एक साउंड है, अब मैंने कैसे लगाया उस सुर को, तो इस तरीके से लगाया। अब आपको ढूंढना है कि ये जो सुर है, आपने जो ये जो गाया अभी, ये एग्जैक्टली कहाँ पर आकर उसको मैच करेगा, इस साउंड के साथ मैच करेगा वो। तो चलिए देखते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है ये प्रैक्टिस, देखिए कैसे होगा। तो ये बज रहा है और पहले मैंने कैसे गाया था, लगा नहीं, फिर से हो रहा है मैच।
तो ये पॉइंट अब देखिए जैसे वो मैच हो जाएगा ना आपको समझ में आएगा। अगर मान लीजिए इससे मैं आगे निकल जाता हूँ तो फिर वो आपको लगेगा कान में। चलिए उसको भी देखते हैं। आगे निकल रहा है, ठीक है, तो आपके कान में लगेगा वो, ठीक है। और जैसे वो मैच हो जाएगा ना आपको अंदर से फील होगा कि हाँ अब ये मिल गया आपको सुर, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा प्रैक्टिस है। ये करते करते धीरे धीरे आपका कान शार्प होगा। कान शार्प करना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें प्रैक्टिस की बात है। ये आपको कोई भी आ, मतलब समझा नहीं सकता इस चीज़ को, आपको बता सकता है कोई भी, लेकिन आ, आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा इस चीज़ की। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे, ठीक है, ये जो फ्रीक्वेंसी जो फ्रीक्वेंसी है बेसिकली ये है ना, फ्रीक्वेंसी है, ये साउंड है बेसिकली, तो ये कहाँ पर है, वो जो पॉइंट है वो कहाँ पर है, ये सारी चीज़ें प्रैक्टिस है। तो जितनी बार आप इसको प्रैक्टिस करेंगे तो आपका धीरे धीरे कान शार्प होगा। और जैसे आपका धीरे धीरे कान शार्प होगा, ठीक है, आप देखेंगे आप जो भी गाना गा रहे हैं वो भी बिल्कुल पिच में आ जाएगा। अब ये किसी किसी का थोड़ा सा लेट हो सकता है, किसी किसी का जल्दी हो सकता है, ठीक है। ये डिपेंड करेगा आ, आपका जो म्यूजिकल सेंस है उसके ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि ये जो वीडियो है आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा और इस तरीके से अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप भी डेफिनेटली पिच में गा सकते हैं। तो अगर आपको ये जो वीडियो है मेरा अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को भी शेयर और लाइक कर दीजिएगा। और मेरा जो फोर डेज़ का वर्कशॉप है इसमें पार्टिसिपेट करना है तो इसके लिए मैंने इस वीडियो के नीचे लिंक दिया है, यहाँ पर क्लिक करके आप अपने आप को रजिस्टर्ड कर सकते हैं और मेरा जो फोर डेज़ का फ्री वर्कशॉप है इसमें आप पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।